दुनियादारी इस ब्रोट यू बाइ मूव स्ट्रॉंग आप करो मूव तो रिश्थे बढ़ें मोच न घुटनों में हो न रिश्थों में स्ट्रॉंग मूव पॉर रिश्थे बढ़ें अब दर्च से रहत के साथ साथ पाउ किटानूं से सुरक्षा भी स्ट्रॉंग मूव के साथ डेटल अंटिसेप्टिक लिक्विड बिल्कुल बुफ्ट ना गाना ना कविता ना गजल ना कोई डायलॉग आज दुनियादारी शुरू करेंगे एक शब्द से पाउ पाउ ये बर्मीज भाषा का शब्द है इसका मतलब होता है सहोदर यानी एक मा के बच्चे भाई करीब एक परस पुरानी बात है तारीक थी 16 जन्वरी 2020 इस रोज म्यामार के एक अखवार दि ग्लोबल न्यू लाइट आफ म्यामार में एक लेख छपा क्या लिखा था इसमें म्यामार की भाषा में पावपाव का मतलब होता है siblings from the same mother चीन और म्यामार की जन्ता के भाईचारे का इजहार करने के लिए ये सबसे सटीक शब्द है किसने लिखा था ये आर्टिकल इसे लिखा था चीन के प्रीमियर शी जिन्पिंग डिए आर्टिकल की जो में बॉड़ी थी उसके ठीक उपर जिन्पिंग की एक मुस्कुराती हुई पासपोर्ट टाइप फोटो लगी थी उन्होंने लिखा कि म्यामार मुझे बहुत सुन्दर लगता है इसकी विवित्ता से भरी संस्कृती और महंती लोगों का मैं कायल हूँ कुल मिलाकर भाव ये कि म्यामार और चीन के बीच म्यूच्वल लव है ये आर्टिकल चपने के अगले रोज जिन्पिंग सशरीर म्यामार में उपस्थित थे म्यामार की ततकालीन मुखिया आंगसान सूची सरकार ने पलक पावडे बिचा कर उनका स्वागत किया इस स्वागत की कई वज़ें थी सबसे बड़ी वज़े ये कि उस वक्त चीन बस म्यामार का बेस्ट फ्रेंड नहीं था एकलोता दोस्त था रोहिंग्या नरसंगार के चलते सूची गवर्मेंट को बाकी दुनिया ने जटक दिया था चीन को मानवादिकार और नरसंगार से तो कोई लेना देना है नहीं नहीं मानवादिकार से नहीं है नरसंगार से खूब है इसलिए जिसे दुनिया ने जटका उसे चीन ने लबका वो लगातार सुरक्षा परिशद में म्यामार को बचाता रहा उसके खिलाफ आने वाले प्रस्ताओं पर वीटो करता रहा इसके बदले चीन को म्यामार में अपर हेड मिला जहां देखो वहाँ चीनी कंपनिया चीनी प्रोडक्ट्स चीन की परियोजना है यानि म्यामार में चीन की बंबं हो गई लेकिन ये तो एक बरस पुरानी बात है फ्लेश बैक में चल रहे हैं अभी क्या हो रहा है म्यामार में ये जानने के लिए आप सबसे पहले ये तीन तस्वीर देखिए क्या दिखा बैनर और पोस्टर जिन पर लिखा है चीन गेट आउट शेम ओन यूची बाइकॉट चीन बाइकॉट चाइनीज प्रोडक्ट्स और ये तस्वीरे कहां की है ये उसी म्यामार की तस्वीरे हैं जहां एक बरस पहले चीन के राष्टपती के लिए रेट कार्पिट बिछा था जहां कुछ दिन पहले तक चीन की तूती बोलती थी उसी म्यामार में आज चीन हाय हाय के नारे गूँज रहे है चीन को म्यामार में फिलाल मूग की खानी पड़ी और ये इस्थिती अकेले म्यामार की नहीं है नेपाल में भी चीन के साथ यही हो रहा है इन दोनों देशों में चीन की नुकसान का मतलब है भारत का फाइदा कैसे आज विस्तार से समझते हैं नमस्ते मेरा नाम सौरब दिवेदी है और ये लललन टॉप का अंतराश्टी प्रसंगों से जुड़ा कारिक्रम दुनियादारी है हमने शुरुआत में दो देशों का नाम लिया म्यामार और नेपाल सबसे पहले म्यामार की बात करते हैं पहला सवाल ये कि चीन को म्यामार में दिलचस्पी क्यों है ऐसा क्या खास है जिस पर चीन की नजर है इसका जवाब है भूगोल इस बात को समझने के लिए हमें म्यामार से पहले भारत के पश्श्मी तट पर नजर डालनी होगी यहां गुजरात के पार सिंध है और उसके परे बलोचिस्तान दोनों अरब सागर के समुंदरी तट पर बसे है सिंध में कराची है हम जानते हैं और वहाँ पाकिस्तान के पास अपना बंदरगाह है बलोचिस्तान में है गौदर बंदरगाह जो चीन के पास है चीन अपने यहां से गौदर पहुंचता कैसे है वो शिंजियांग प्रांत को क्रॉस करता है फिर गिलगित बाल्टिस्तान और बलोचिस्तान होते हुए गौदर पहुंचता है ये उसके लिए अरब सागर तक पहुंचने का सबसे छोटा रूट है और अरब सागर का मतलब मि बांगलादेश और म्यामार चीन ने पहले बांगलादेश की रास्ते हमें घेडने की कोशिश की यहां सोना दिया आइलेंड नाम की एक जगह है आप मांचितर पर देखेंगे तो समुद्र पर ठीक कोलकाता के समानांतर ये लोकेशन नजर आईगी चीन यही पर एक से हटा कर जापान को अप्रोच किया बांगलादेश में चीन को एक बड़ा जटका मिला इसके चलते लेकिन इसका मतलब यह नहीं कि वहां पर चीन का चैप्टर खत्म हो गया चीन की दो कंपनियों ने 2019 में बांगलादेश के साथ एक डील की इसके तहर चीनी कंपनियां बा हमारे दूसरे पड़ोसी म्यामार की तरफ जलते हैं अब मांचित्र पर म्यामार की लोकेशन देखिए इसके पूर में चीन का युनान प्रांथ परता है उत्तर में तिबबत है जिस पर चीन का कबजा है अब इसी मांचित्र पर भारत को देखिए हमारे नौर्थीस्ट का एक बड़ा हिस्सा म्यामार की सीमा से जुड़ा है अरुनाचल प्रदेश से नीचे होते हुए नागालेंड, मनिपूर, मिजोरम की एक लंबी सीमा म्यामार से जुड़ी है चीन अरुनाचल पर अवैद दावा करता है अगर उसे म्यामार में अपरहंड मिले तो उस रास्ते भी वो हमें तंग कर सकता है अब सोची कि अगर चीन अपने यहां से म्यामार में दाखिल हो उसके दक्षन की तरफ नीचे आए तो वो पहुँच जाएगा बंगाल की खारी यानि उसके लिए ये रूट हिंद महासागर पहुचने का शौट कट है और यही शौट कट और इंडिया से नजदी की म्यामार में चीन की दिल्चस्पी का सबसे बड़ा कारण है और यही वज़े है कि पाकिस्तान की तरह उसे म्यामार में भी एक ओवर फ्रेंडली सरकार चाहिए 2015 में जब सूची में आमार की लीडर बनी तो चीन पसोपेश में था इसकी वज़े थी सूची की छवी वो मानवादिकार की चेंपियन मानी जाती थी भारत की मित्र मानी जाती थी उनकी पढ़ाई लिखाई यहीं हुई चीन को लगा कि एक लोगतांत्रिक और जिम्मेदार सरकार उसके साथ नजदी की बढ़ाने से हिचकेगी लेकिन इसका उल्टा हुआ पावर में आकर सूची बदल गई सत्ता समालने के बाद अपनी पहली विदेश यात्रा के लिए उन्होंने चीन को चुना इसके साथ कई सारे व्यापारे समझोते भी हुए चीन म्यामार का सबसे बड़ा विदेशी निवेशक बन गया उसकी बेल्ट एंड रोड पर योजना का एक बड़ा एहम हिस्सा भी म्यामार हो गया बात के दुनों में रोहिंग्या क्राइसिस के चलते म्यामार जब पूरी दुनिया से कट गया उस पर अंतराश्ट्री प्रतिबंद लगने लगे तब भी चीन का म्यामार में दखल और बढ़ा 2018 में इसी दोस्ताना सूची सरकार ने चीन के साथ एक बड़ा स्ट्रेटिक करार किया यहां चीन के साथ मिलकर म्यामार एक पोर्ट बना रहा है हमारा ओडिशा वाला हिस्सा है उसी के समानांतर बंगाल की खाड़ी के पार पड़ता है क्या यू कप यू यहां बन रहे पोर्ट में चीन और म्यामार की साजेदारी है 70 और 30 की यानि 70% चीन देगा बाकी 30% म्यामार इसके लिए भी चीन म्यामार को आसान लोन मुहिया कराएगा अब जाहिर सी बात है कि जिसका जादा निवेश होगा उसका असर भी जादा होगा एक आशंका ये भी है कि अगर म्यामार अपने हिस्से का रिटन नहीं दे सका तो मुम्किन है कि चीन इस पर समूचा कबजा कर ले ठीक उसी तरह जैसे उसने श्रीलंका के हमबन टोटा पोर्ट पर कबजा किया अब कुछ बिंदूहों में जान लीजे कि मैमार में चीन के और कौन से बड़े प्रोजेक्ट्स हैं पहला 24 हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट्स दूसरा दो बंदरगाह प्रोजेक्ट इन में से एक डीप सी पोर्ट है और एक सामान है पोर्ट तीसरा छे माइनिंग यानि खनन से जोड़े प्रोजेक्ट चौथा एक पावर प्लांट प्रोजेक्ट पाँचवा तीन इंडस्रियल पार्क पर योजनाए छेटवा एक गैस और तेल पाइपलाइन पर योजनाए इसके लावा एक बॉर्डर एकनॉमिक जोन भी है इसके अलावा शेहरों का डिवलप्मेंट, रेलवे लाइन, क्रिशी उतपाद और आईटी पार्क जैसी योजनाए अलग से हैं यानि मियामार में चीन ने खुले हातों से पैसा जोगा है उसे उमीद थी कि इसका मुकमल रिटर्न मिलेगा सब कुछ उसकी प्लैनिंग के हिसाब से चल रहा था, लेकिन चीन गच्चा खा गया एक फरवरी 2021 को मियामार में हुए तख्ता पलट के चलते उसकी इस्थिती साप छचुंदर जैसी हो गई क्या इसकी वज़े है? क्या आर्मी लीडर्शिप के साथ उसके रिष्टे ठीक नहीं? रिष्टे पूरी तरह से खराब नहीं है, लेकिन सूची सरकार जैसे बेहत दोस्ताना भी नहीं है म्यामार की आर्मी लीडर्शिप चीन के साथ थोड़ा फूब फूब कर चलती है सुरक्षित दूरी बना कर रखती है आर्मी म्यामार में चीन को खुला हाथ नहीं देना चाहती एक दशक पहले जब वहां आर्मी लोकतंतर की बापसी के लिए राजी हुई तो उसकी वज़े भी चीन था आर्मी को लग रहा था कि डिक्टेटर्शिप के चलते उसका देश चीन पर निर्भर हो गया है यही हाल रहा तो म्यामार चीन की अनो ओफिशल कॉलोनी हो जाएगा इसलिए सूची गवर्मेंट का जाना और उसकी जगए आर्मी का लोटना चीन के लिए पहला जटका था इस जटके से निपटने के लिए चीन ने अपनी इंटरनेशनल कुववत का इस्तिमाल किया उसने अंतराश्ट्री कम्यूटी के आगे मियामार आर्मी का बचाव किया वीटो लगाकर तक्ता पलट के खिलाफ सुरक्षा परिशद में प्रस्ताव पास नहीं होने दिया खुद भी इस तक्ता पलट के खिलाफ कोई कड़ी प्रितिक्रिया नहीं दी कहा कि तक्ता पलट नहीं, कैबनेट री शफल हुआ है चीन ये सब इसलिए कर रहा था ताकि मियामार आर्मी से अपनी बात बना कर रख सके उनकी गुट बुक्स में आ सके, इंटरनेशनल आईसोलेशन का फायदा उठा सके लेकिल फिर सामने आई मियामार की जनता, और उसने दिया चीन को दूसरा बड़ा जटका मियामार की जनता पिछले 22 दिनों से सडक पर है, वो आर्मी को सक्ता से हटाना चाहती है चुकि चीन इस तक्ता पलट पर मियामार आर्मी को सपोर्ट कर रहा है इसलिए जनता उसे भी भागिदार मान रही है लोग चीन के जंडे जला रहे हैं चीन विरोधी नारे लगा रहे हैं प्रदर्शनकारी मियामार इस्थित चाइनीज दूतावास के बाहर जाकर भी हंगामा कर रहे हैं इतना ही नहीं, चीन के सामान के बहिशकार की अपीलें भी चल रही हैं, फिलाल में आमार में आर्मी और चीन दोनों जनता के बराबर निशाने पर हैं। इस एंटी चाइना सेंटीमेंट की एक बड़ी वज़े इंटरनेट भी है, तक्ता पलट के बाद भढ़के जनविद्रो का एक बड़ा हतियार था इंटरनेट, इसके मारफत लोग एक जुट होते, प्रोटेस्ट के लिए भीर जुटाते, साथी फेस्बुक जैसे प्रेटफ किया जा सके, ये टै किया जा सके, कि कौन सा कॉन्टेंट इंटरनेट पर दिखेगा, कौन सा नहीं। और इस सेंसर्शिप का चैंपियन कौन है? चीन! खबर है कि वही इस सेंसर्शिप में मियामार आर्मी की मदद कर रहा है, इसके लिए उसने अपने विशेशग्ये, और जरूरी सामान मियामार को भिजवाये हैं खास इस काम के लिए मयामार की फॉज को सौफ्ट वी दिये हैं और इनी खब्रों के चलते मियामार में एंटी-चाइना सेंटिमेंट चरम पर हैं यह माहॉल चीन के विया Cub and Samrabe acker-inch चीटों के लिए ठीक का असर करीब 4 साल रहा, 2011 से 2014 तक मियामार में चीन का निवेश लुड़कता गया, लेकिन इस बार मियामार की पब्लिक पहले से जादा भड़की है, वो पावफाव वाला सहोधा रिष्टा जिस पर बड़े नास से जिन्पिंग ने लेख लिखा था, उसको मियामार की जनता थेंगा दिखा दिया, पब्लिक ने बायकॉट जारी रखा, तो चीन को बहुत महगा पड़ जाएगा, उसके तमाम प्रोजेक्ट लटक जाएंगे, यहाँ पर मियामार का आपने हाल जाना, अब चलते हैं नेपाल की तरफ, यहाँ भी चीन को निराशा हाथ लगी, चीन के उनकी मदद की उनकी वफादार राश्टपती बिद्या देवी भंडारी ने, राश्टपती भंडारी भी चीन के प्रभाव वाले गुट का हिस्सा हैं, लेकिन ओली के इस फैसले को नेपाल में समर्थन नहीं मिला, जंता ने तो विरोध किया ही, साथ ही सत्ताधारी NCP या अध्यक्षता वाली Constitutional Bench ने सर्व सम्मती से ये फैसला लिया, एक भी जज ने ओली के फैसले को सही नहीं माना, Bench ने राश्टपती को संसत दुबारा बहल करने का निर्देश भी दिया है, ओली ने कोट के आगे तरक दिया था कि NCP में अंदरूनी लडाई चल रही थी, प्रचेंड और माधव नेपाल का गोट ने काम नहीं करने दे रहा था, इसलिए उनके आगे संसत भंग करने के सिवा कोई चारा नहीं था, सुप्रीम कोट ने ओली के स्तर को पूरी तरह खारिज कर दिया, अब संसत फिर से बहाल होगी, वही पुरानी संसत फिर से यहां ब प्रचेंड और माधव नेपाल गोट के पास हैं 90 सीटें और ओली के पास तकरीबन 84 सांसदों का सपोर्ट है, यानि ओली फिलहाल स्पष्ट अलपमत में हैं, प्रचेंड गोट के पास ओली गोट से जादा सीटें भले हों, लेकिन बहुमत उनके पास भी नहीं है, ऐसे में सारा दारोमदार विपक्षी पार्टियों पर है, विपक्षी की दो सबसे बड़ी पार्टियां हैं नेपाली कॉंग्रेस और जनता समाजवादी पार्टी, नेपाली कॉंग्रेस के पास 63 सीटे हैं और जेएसपी के पास 32, प्रचंड और ओली दोनों गोट विपक्षी पा साथ मिला लें तो आश्यर नहीं होगा ओली और प्रचंट दोनों में से जो अच्छी डील देगा शायद उसका पलड़ा भारी रहे यहां एक और दिल्चस पैंगल है जान लीजे नेपाली कॉंग्रेस के मुखिया है पूरु प्रधानमंत्री शेर बहादुर देवबा खबर इस वीच नेपाली कॉंग्रेस पार्टी में फॉर्मल बटवारी की भी जमीन बन रही है खबर है कि ओली वाले धड़े के कही लीडर प्रचंट वाले गुट को ज्वाइन कर सकते हैं ऐसा हुआ तो ओली और मुश्किल में फस जाएंगे संसर बहाल करने के लिए सुप्रीम को रोकने की बहुत कोशिश की प्रचंड और ओली गुट में पैचप करवाने में खुब पसीना भाया कई दौर की वारता हैं लेकिन बात बनी नहीं ओली की राजनेतिक इस्थिति और जनाधार दोनों लगातार सिकुड रहे हैं ओली की मुश्किल हैं चीन के लिए गुड जानकार है पिछले साल के शुरवाती 6-7 महीनों में चीन ने साउथ एशिया में भारत को कई फ्रंट्स पे बैक फूट पे जाने पे मजबूर कर दिया था लेकिन हमने ये देखा है कि अक्टूबर के बाद से भारत की क्षेत्रिय नीती में परिवर्तन आया है और उस परि इस वक्त फ्रंट फूट को अख्तियार कर लिया है फ्रंट फूट पे भारत इस वक्त आ गया है क्यूं हुआ है ऐसा मेरे ख्याल से तीन कारण है इसके पहला कारण है लेवल अफ एंगेजमेंट जो भारत की तरफ से है उसका वो बढ़ गई है आपने नेबाल में देखा ह तो Intelligence Chief, Army Chief और विदेश मंतरी तीनों ने जाकर के Outreach की आपने म्यामार में देखा होगा, Army Chief और Foreign Secretary ने जाकर के Relations को Upswing पे लाने की कोशिश की और हमने पिछले दिनों देखा कि किस तरह से विदेश मंतरी ने खुद Maldives में इतना इंटरेस्ट लेकर के Relationship के Turnaround को लीड किया है तो High Level of Engagement एक पहला कारण रहा है इस Upper Hand का जो दूसरा कारण रहा है वो Vaccine मैत्री या फिर Vaccine Diplomacy का रहा है भारत ने नेपाल को, म्यामार को और मॉल्डिव्स को एक Front Foot पे आकर के Proactively Vaccines Gift की और Personnel को train किया Administration को लेकर के Vaccine किया Administration को लेकर के और इसका Goodwill भारत को मिला है और यहाँ पर चीन को भारत ने मात दी है इन तीन देशों में दूसरे देशों में भी पर इन तीन देशों की हम बात कर रहे हैं तो वहाँ पर और तीसरा जो कारण रहा है वो एक ने तरीके का यथार्थवाद यानि रेलिजम भी भारत की नीती में देखने को मिला है और इसका सबसे बहतरीन मुझाहिरा नमूना उदाहरण हमारे सामने म्यामार को लेकर के आया जब हमने हमारी जो स्टेटमेंट थी उसमें भी मॉडरेशन को बरखया रखा हमने कहा कि जनतात्रिक प्रक्रिया यानि डेमोक्राटिक प्रोसेस को हम रिस्पेट करते हैं पर जो पार्टीस हैं वह सब साथ में आकर के म्यामार के कि राय को रिस्पेक्ट करें ये जब स्टाबर्ट हुआ मैमार में तो उस कॉन्टेक्स्ट में भारत का स्टेटमेंट आया साथ ही साथ भारत ने Security Council में भी जो ब्रिज बिल्डिंग का रोल प्ले किया और एक मॉडरेटेड स्टेटमेंट बाहर निकाला उसे एक नए रियलिजम की जलक हमें विदेश नीती में शेत्रिय विदेश नीती में देखने को मिलती है ओली एंटी इंडिया थे उन्होंने भारत और चीन दोनों से संतुलन बना कर रखने की कोशिश तक नहीं की एक तरफा चीन के साथ चले गए नेपाल में चीन को खुली छूट दी हलाकि इसके पीछे भारत की भी कुछ गलतियां रही अच्छी खबर ये है कि प्रचंड माधो नेपाल और जादातर विपक्षी नेता ओली की तरह एक तरफा चीन की तरफ होने के पक्षिदर नहीं है वहां कई नेताओं ने ओली की एंटी इंडिया पॉलसी का विरोध किया था भारत भड़काओ भाशनों की निंदा भी की थी यानि अगर ओली की जगे कोई और सरकार आती है तो भारत और नेपाल के रिष्टे सुधर सकते हैं हम सहोधर हैं चीन तो वहां फर्वी वाला कर रहा था पिछले कुछ बर्सों में हमारे बीच कुछ कड़वाहट आई है जो कम भी हो रही है चीन का परहन्ट खत्म हो यह भारत के भी हित में है और नेपाल के भी हि जलते हैं पहली सुरकी कैनेडा से हैं यहां साओधी के पूर्व खुफिया अधिकारी साध अलजबरी पर एक केस चल रहा है यह किया है साओधी किंग्डम की कुछ कंपनियों ने इसी ट्राइल के दौरान खशोगी मर्डर केस से जुड़ा भी एक बड़ा खुलासा हुआ कोर्ट में कुछ टॉप सीक्रेट डॉक्यमेंट पेश किये गए जिसके मुताबिक खशोगी मर्डर में इस्तिमाल हुए दोनों विमानों के मालिक MBS हैं यह विमान स्काई प्राइम एविएशन नाम की कंपनी के थे हत्या के एक साल पहले इस कंपनी की ओनर्शिप सौधी क के पब्लिक इन्वेस्मेंट फंड को ट्रांसफर हुई थी और इस फंड के मुखिया मुहमद बिन सल्मान यानी MBS है दूसरी सुर्की बिटेन से है यहां पुलिस को एक दो बरस पुरानी चिठी मिली चिठी में पुलिस से 20 बरस पुराने केस को दुबारा खोलने का आगर 2000 में शम्षा को बिटेन से किड्नेप कराया था बिटेन की पुलिस ने 20 केस की जांच की थी लेकिन दुबई ने तब सयोग नहीं किया था इसलिए जांच पूरी नहीं हो पाई थी और केस बंद करना पड़ा था 30 सुरकी अर्मेनिया से है यहां सरकार और सेना में टेंशन बढ़ गई है प्रदानमंत्रिय ने आके निकोल पशिनियान उन्होंने एक टॉप लिट्री अफसर को बरखास्त किया जवाब में सेना निकोल को अल्टीमेटम दिया कहा कि पीम और उनकी पूरी कैबनेट स्तीफ इसके बाद से ही सेना और पीम के बीच तनाव है आज के दुनियादारी में इतना ही अपना ख्याल रखिये शुबरात्रे कसर रह गई हमारी कोशिशों में एक कसक रह गई कि देश जितना बहतर जितना महान हो सकता था हो नहीं पाया और एक कसम रह गई कि देश का जो उसे थोड़ा बहुत तो उतारना है भावुगता का लबादा ओड़ कर बोलता तो यूँ बोलता लेकिन बात सीधी है तो सच्चे ढंग से आप तक कहीं जानी है लल्लन टॉब लेकर आया है एक नया प्लैक्फॉर्म तेरा तुझको अरपंड ये प्लैक्फॉर्म उन सब भारतवासियों के लिए है जो भारत से दूर किसी दूसरे देश की जमीन पर है कभी पढ़ाई के लिए कभी नौकरी के लिए ये उन सब भारत वन्शियों के लिए भी है जिनकी पहचान का हिस्सा ये महान देश है लेकिन कुछ कसर और कसक है तो आईए कसम खाएं कि देश को बहतर बनाएं हमें आपसे चाहिए आपके हिस्से का ज्यान जो आप ललन टॉप के जरीये अपने देशवासियों के साथ साजह करें ये मस्ती के पल भी हो सकते हैं जब आप कहीं घूमने जाएं और आपको लगे कि सिर्फ मेरे यार दोस्त और परिवार वाले ही क्यों पूरा देश जाने इ हिस्सा बनिये